Two finger test, आपने भी इस नाम के बारे में सुना होगा। अगर नहीं सुना है तो आपको इस बारे में जान लेना चाहिए। जैसा नाम है वैसा ही कुछ ये काम भी है। सुप्रीम कोर्ट ने अब इस Two Fingers Test पर रोक लगा दी है। दरअसल इस Two Fingers Test के तहत रेप पीड़िताओं के प्राइवेट पार्ट में दो उंगली डाली जाती है और ये पता लगाया जाता है कि उनके साथ रेप हुआ है या नहीं। कहा जाता है कि अगर ये दो उंगली आसानी से चली जाए तो इसका मतलब है कि वो सेक्सुअली एक्टिव है और अगर ये नहीं जाए तो इसका मतलब है कि वो सेक्सुअली इनएक्टिव है और उनके साथ रेप नहीं हुआ है। सुप्रीम कोर्ट ने इस पर रोक लगा दी है और कहा है कि इसकी पढ़ाई भी नहीं करवाई जानी चाहिए, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि साइंटिफिक रूप से ये बिल्कुल भी सही नहीं है और कहीं भी इस बात की पुष्टि नहीं है कि ये टेस्ट सही ही होगा। आपको बता दें, पहली बार नहीं है जब सुप्रीम कोर्ट ने इस पर रोक लगाई है। इससे पहले दो बार और भी इस टेस्ट पर रोक लगाई गई थी। साल 2013 में हरियाणा हाईकोर्ट ने इस पर रोक लगाई थी और कहा था कि ऐसा टेस्ट नहीं किया जाना चाहिए, लेकिन तब भी ये टेस्ट नहीं रुके। फिर साल 2019 में एक बार फिर कोर्ट को कदम उठाना पड़ा और सख्त शब्दों में कहना पड़ा कि इस टेस्ट पर रोक लगा दी गई है। लेकिन आज भी ये टेस्ट हो रहे हैं, जिसके चलते अब साल 2022 में एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट को इस मामले में कहना पड़ा है। आपको बता दें, इससे पहले इन्फ्लुएंशियल लोगों के साथ भी यह टेस्ट हुआ है, न सिर्फ रेप पीड़िताओं के साथ बल्कि एक पायलट के साथ भी ये Two Fingers Test किया गया था। ऐसे में सवाल है कि आखिर ये Two Fingers Test क्यों होते हैं?